Hello everyone, welcome to another game play video. तो आज एक बार हम लोग फिर से खेलने जा रहे हैं car for sale simulator. Basically आज गेम में हम लोग अपने ये तीनों कार है, जो चार कार है अभी, मतलब इसमें से दो कार सेम है, एक ये क्या बोलते हैं gtr। तो इन सभी गाड़ियों के मतलब बारी बारी से हम लोग स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। बेसिकली देखते हैं कि भाई ये सब बहुत रेयर कार हैं और सबसे ज़्यादा स्पीड किसका है और 100 मीटर में सबसे ज़्यादा स्पीड कौन जा रही है, मतलब कम से कम सेकंड में ज़्यादा की स्पीड कौन पकड़ी है। जैसे 100 मीटर में, अ, 10 सेकंड में कोई गाड़ी पकड़ देती है, कोई गाड़ी 20 सेकंड में पकड़ देती है। तो ये हम लोग आज चेक करेंगे। तो भाई बने रहिए गेम में, और अभी तक आप लोगों ने Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको ये गेम प्ले कैसा लगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए, ये है हमारी gtr जो कि 2016 मॉडल है। तो ये थोड़ा सा <laughs> डिफरेंट पड़ गई है, ये देखिए अच्छे से नहीं चढ़ पा रही है क्योंकि बहुत स्पीड कार है और ऊपर थोड़ा सा रेस देके अगर चढ़ाया जा रहा है ना तो ये नीचे चला रहा है। कोई ना, इसको बैक कर लेते हैं और लेके चलते हैं इसको पहले हम लोग। ओके, बंद कर देते हैं कार को और लेके चलते हैं इसको पहले हम लोग इस भाई से। देखो यही है जो लेके जाएगा हमारे कार को। तो पूछ रहा है फॉरेस्ट में ले जाए या डिजर्ट में। भाई डेजर्ट में ले चलो क्योंकि वहाँ थोड़ा खाली स्थान लगता है। जैसे डेजर्ट का मतलब ये हुआ कि भाई मरुस्थल बहुत मस्त लगता है, ऐसा कुछ नहीं है। और वहाँ पे हमारी कार रेसिंग में जाएगी। तो भाई हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको। और ये देखिए ये कार हमारी अब स्पीड होगी, गाड़ी के इंजन स्टार्ट हो गया है। और लेके चलते ये देखो सेकंड चालू हो गया भाई। ये देखो एक सौ की स्पीड 3.5 में पहुंच गई भाई, 3.5 सेकंड में 100 की स्पीड पकड़ लिए कार। गजब, मतलब लाजवाब कार है ये भाई, स्पीड के मामले में तो कोई टक्कर नहीं है। ओके, बाकी को कार को भी ऐसे ही चेक कर लेंगे एक बार हम लोग कि क्या होता है क्या नहीं। तो ये देखो इसकी हाईएस्ट स्पीड भी देखेंगे कि हाईएस्ट स्पीड कितना तक जा रही है। तो बेसिकली भाई ये पूरे स्पीड 350 इनफ है, उससे आगे बढ़ ही नहीं रहा है भाई। 350 से ज़्यादा स्पीड इसका जा ही नहीं रहा है। देख लो इनफ है, इसका लास्ट स्पीड है 350 और इसका जीरो टू हंड्रेड का स्पीड है वो है three point five, three point five second. Okay, तो चलते हैं फटाफट से हम लोग, अ, अपने कार के पास। और आ गए यहाँ पे कार के पास, चलते हैं अपने टाउन। और भाई अब बारी है दूसरे कार की, जो दूसरा कार है उसका। तो ये देखो ये गिर गया है, कोई नहीं, इसको भेज देते हैं हम लोग। वो रिपेयरिंग के लिए थोड़ा सा डैमेज हो गया था तो रिपेयरिंग में चल गए। तो हम लोग आ गए भाई। आज की सेकेंड कार है हमारी mazda। तो आज mazda का टेस्ट करेंगे कि भाई वो, अ, gtr ज़्यादा स्पीड देती है, mazda देती है, या फिर एक और है। ओ यार ये टक्कर खा गई और डैमेज हो गई। ओके, इसको रिपेयरिंग करवाते हैं चल के।
क्योंकि भाई एक भी पॉइंट हम लोग को नहीं छोड़ना है स्पीड टेस्ट में, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम लोग को चेक करना है कि स्पीड टेस्ट में कौन गाड़ी बेटर है। जो गाड़ी बेटर होगा भाई ड्रैग रेस में उसी से खेल के और कारें जीतेंगे। तो ये आ गए हम लोग रिपेयरिंग के लिए। तो भाई रिपेयरिंग में दे दिए बारह डॉलर, कोई बात नहीं है, इतना हो जाएगा। और इस कार को हम लोग भेज देते हैं भाई, इसको भी रिपेयरिंग कराना है, इकतीस डॉलर, ओके कोई नहीं। भाई ये रिपेयरिंग हो चुकी है हमारी mazda, तो इसको लेके चलते हैं और लेके चलते हैं और स्पीड टेस्ट करते हैं। बेसिकली ये कार भी बहुत रियर है भाई, mazda और ये gtr जल्दी मिलती नहीं है और ये Dough Wiper भी नहीं मिलती है। तो ये तीन गाड़ियाँ हैं हमारे पास और तीनों के स्पीड टेस्ट करेंगे, जो बेटर परफॉर्मेंस देगा उसी को हम लोग लेके चलेंगे अपने ड्रैग रेस में। तो ये पहुंच गए हम लोग। भाई थोड़ा इस पर चढ़ाने में ना इस ट्रक पे थोड़ा सा तकलीफ होता है, बाकी कुछ नहीं। ये देखो ये घूम गई हमारी ये Mazda X seven, R X seven ऐसे करके है ये कुछ, ये इसका मॉडल। भाई ये भी गिर गई एक बार, एक बार ये भी गिर गई है, कोई नहीं, इसको भी लेके चलते हैं, बैक करते हैं और बैक करके इसको फिर से घुमा के लाएंगे। भाई कार तो बहुत ही मस्त है और लुक वाइज भी mazda का कोई टक्कर नहीं है। तो अब की बार ये भाई अब की बार बढ़िया से चढ़ गई। ओके कार का इंजन को ऑफ करते हैं और नीचे उतर के फिर इनसे बात करते हैं मैडम से। ओके भाई अब के फॉरेस्ट चलेंगे, चलो फॉरेस्ट। तो तीस डॉलर लेती हैं वहाँ पर ले जाने के लिए। तो हम लोग आ गए हैं फॉरेस्ट में और ये देखो भाई अब हम लोग इस स्पीड को टेस्ट करते हैं। ये देखो हमारी चल गई भाई, और ये हंड्रेड भाई five point six, zero to hundred metre का जो स्पीड है इसका फाइव पॉइंट सिक्स है। और अब इसका टेस्ट बाकी है भाई कि कितना स्पीड तक जा सकती है ये। ये बहुत स्लो स्पीड पकड़ रही है यार, इतना में तो भाई gtr पकड़ ली थी पूरा एकदम टू, थ्री फिफ्टी एकदम जिसका मैक्स स्पीड था। तो भाई ये थोड़ा सा इसमें है, ये थोड़ा स्लो गाड़ी है, ऐसा कुछ नहीं है। और जीरो टू हंड्रेड का स्पीड भी इसका कम है, फाइव पॉइंट सिक्स सेकेंड है, उसका थ्री पॉइंट कुछ था। तो इससे बेटर वो है भाई gtr। और मैं बताऊंगा कि आपको तीनों में से बेटर कार कौन सी है ड्रैग रेस करने के लिए। तो ये देखो ये थ्री ट्वेंटी जा रही है भाई, अब जगह नहीं है आगे। और ये I think ये भी थ्री फिफ्टी जा सकती थी अगर थोड़ा और स्पेस मिलता तो हाई स्पीड इसका थ्री फिफ्टी हो जाता, मे बी थ्री फोर्टी थ्री फिफ्टी का अप्रोक्स। तो चलते हैं हम लोग बैक टू टाउन और इस कार, इस कार को भी यहीं छोड़ते हैं और फिर चलते हैं हम लोग। भाई ये आ गई हमारी mazda है, तो भाई इसको चला के लेके चलेंगे अब के बार, क्योंकि उसको तो डैमेज था तो भेज दिए थे, ये डैमेज नहीं है, पूरली प्योरली एकदम प्योर है, ठीक है। इसको लेके चलते हैं नीचे और अब बारी है भाई हमारी Dough Wiper की। और Dough Wiper ऐसा कार है जो भाई वो भी रियर है, लेकिन भाई उसका स्पीड मुझे कुछ खास लगा नहीं, क्योंकि वो कार बहुत अच्छी है लेकिन उसका जो मैक्स स्पीड है ना, मुझे मज़ा नहीं आता उसको चलाने में। मुझे फील नहीं होता कि वो स्पीड चल रही है, थोड़ा सा स्लो है, लेकिन ठीक है, चेक कर लेते हैं भाई, क्योंकि बहुत रियर कार है ये भी, तो इसको भी चेक कर लेते हैं। तो ये हमारे पास तीन गाड़ियाँ हैं और ये आज का लास्ट जो कार है ये है Dough Wiper. तो भाई Dough Wiper का भी स्पीड टेस्ट कर लेते हैं, तो इसे भी लेके चलते हैं। देख लो ये भी इतना मतलब वो बच गया यार, ये ज़मीन से एकदम पकड़ के चलती है ये जो कार है, बहुत ही बढ़िया है। और ग्राउंड एकदम, इसका ग्राउंड जो है ना एकदम कवर करके चलती है ये कार। मुझे मतलब लुक वाइज तो ये दोनों से बेटर है, ये mazda से और gtr से लुक वाइज एकदम बेटर है हंड्रेड एंड टेन परसेंट। बस अब इसका स्पीड थोड़ा सा मज़ा दे दे, मज़ा आ जाएगा। तो भाई चलते हैं, इसको भी हम लोग बैक करते हैं और लेके चलते हैं ऊपर। भाई सब गाड़ियाँ दो बार में चढ़ी है, एक बार में चढ़ जाए बस, ये लगता है एक बार में चढ़ जाए भाई, एक बार में चढ़ा लिया। एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस होता है थोड़ा सा, थोड़ा बहुत। तो भाई अब की बार फिर से डिजर्ट में चलते हैं, फॉरेस्ट सॉरी कि डिजर्ट में, डिजर्ट में चलते हैं। इसके पहले फॉरेस्ट में लेके गया था, अब की बार डिजर्ट में लेके जाऊंगा फिर से। और ये देखो भाई, और इसका मैक्स स्पीड हम लोग चेक करते हैं, और ये टाइमर जा रहा है अप, और गाड़ी पूरे एकदम स्पीड में जा रही है भाई। ओके भाई ये तो सबसे घटिया परफॉर्मेंस दे दी, मतलब जीरो टू हंड्रेड का स्पीड ये एट पॉइंट सेवन सेकेंड में। अब भाई इसका मैक्स स्पीड चेक कर लेते हैं। आई थिंक मैक्स स्पीड बहुत कम ही होगा, क्योंकि इतना रास्ता क्लियर कर चुकी है और अभी तक ये वन एटी वन नाइन्टी गई है। ओके भाई टू हंड्रेड क्रॉस कर गई है। आई थिंक ये जाएगी थोड़ा, लेकिन उतना नहीं जा, जा पाएगी जितना पहले वाली गाड़ियाँ सब जा गई हैं। तो लेके चलते हैं। और ये भाई टू थर्टी क्रॉस कर गई ये कार, और देखो हाईएस्ट टू फिफ्टी, टू फिफ्टी अभी और है भाई, थोड़ा सा पहुंचने वाले हैं। टू सिक्सटी, ओके भाई टू सेवेंटी, टू एट्टी, भाई आई थिंक इसका थ्री हंड्रेड यानी तीन सौ का हाईएस्ट स्पीड है जो तीन सौ के पर आवर जाएगी, और जीरो टू हंड्रेड का एट पॉइंट सेवन किलोमीटर है। तो भाई इसको भी लेके चलते हैं, इसको पहले रोक लेंगे भाई यहीं से, यहीं तो बैक टू टाउन करते हैं। तो ये रहा हमारे तीनों गाड़ियों का भाई आज का स्पीड टेस्ट, जो कि इसमें सबसे ज़्यादा अगर कोई गाड़ी स्पीड टेस्ट में निकली है तो वो है हमारी कार कौन सी, gtr। भाई gtr सबसे बेस्ट स्पीड कार है, और आप लोग को हमने टेस्ट करके बताया कि सबसे ज़्यादा स्पीड कौन चलती है। तो, तो अगर अभी तक आप लोग Subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए क्या आपको ये स्पीड टेस्ट कैसा लगा। तो भाई ये तीनों गाड़ी में सबसे बेस्ट gtr हमारी वो पीली वाली।
तो मिलते हैं हम आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और देखते रहिए RAJ17KGAMING।